असलाम वालेकुम आज हम बनाने जा रहे हैं बीफ मगस खटागट इसलिए हमको चाहिए है एक पुरे मगस का वन थर्ड पार्ट जो ये दो के अच्छे से साफ कर लें तू दर्म्याने टमाटर बारी चौक कर लें एक प्यास बारी काट लें वन टेबिल स्पून दसन और वन टी स्पून अधरक कूट लें वन फोर्थ कप दही लाल मिल्च पाउडर वन टेबिल स्पून नमक वन टेबिल स्पून धनिया बारी कुटा हुआ वन टी स्पून जीरा बारी कुटा हुआ हाफ टी स्पून मेथी दाना बारी कुटा हुआ हाफ टी स्पून वन फोर्थ टी स्पून हल्दी आप हुआ हे तक पूर्थ कप अएल रधन्या बारी काट ने थोड़ा सा हरा धन्या बारी काट ने थोड़ा सा हरी मिर्चे दो से तीमि सबसे पहले मैं फ्लेमान करूँगी फ्लेमान करके उसके नदर ओयल एट करूँगी अब इस ओयल में मेथी दाना डालूँगी मेथी दाना है जो मैंने कोटे रखा था अब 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 यह थोड़ा था मेथी दाने के खुश्बू थोड़ी ओयल में आ जाएगी अब मेथी दाने के खुश्बू अच्छे से जो है ओयल में आचकी है अब मैसमें प्याद अब अब इसमें प्याद करूँगी को ड़ती बेसा है बडेस्टताने के शाला करके नहीं था काझने लुष्टत की दो बारी करेंट बारीHAHA सबस् eth वरताने की पिरल मृत्यों अब करें सूरा अभम नातने आपा है और जाएजा मैं इसमें लाइसन अगरब दालूगी लाइसन अगरब दाल दर इसको भूहाद ऐसे रहे के मैं सब्सक्राइब दभी अच्छे समें सब्सक्राइब अब मैं सब्सक्राइब नहीं करूंगी इसके अंदर मघज राल दोंगी मघज राल के इस वच्छे से भूहना है अब मैं इसके अंदर सारे मसारे एट करूंगी जितने भी सुखे मसारे थे दन्या पाउडर वीरा पाउडर हल्दी लाल मेरेच सब्सक्राइब अच्छे से मिक्स होगे मसाले अच्छे से मिक्स होगे इसमें टमाटर डाल के इसको भूहना थोई ते अच्छे से इसको भूहना है जब टमाटर डाल के इसको अच्छे से भूहना जब टमाटर का पानी सुख जाए तब इसके अंदर तभी एट कर ने अमस्तवरा की जबशूक भूहत कर अच्छे से बहुतर का आपनी इसको ने जबब दॡह आटकर अषित झिप करना जब इसम मगज का पानी स्हें सुख जाया जब इसके अंदर आपने दशी टे पोरिया और गुष्ट रखें साथ रखोला लिए अब नहीं हरी मेर्चों की निर्चे और उच्छे से इसके अंदर आजाए इसका चम्चे चलाते रहना है यह चिपा जाएगा नीचे तो इसके उख चुका है अब मैं इसके अंदर दही शामिल कर दूँगी दही शामिल करके तोड़ी देर इसको चलाना है कि अच्छे से पक चुगा है ये इतना पंगी है कि अच्छे से पकाना है कि अच्छे से पकते हैं मैं इसको डेश आउट कर दें अब मैं इसको डेश आउट करेंगी मैं हरा धनिया से इसकी गार्निशिंग कर दूँगी बीफ मदस खटकट तयार है इसको आप चपातियों के साथ सेफ करें आपको आज की हमारी रसीपी पसंद आई हो तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा अल्ला हाफिज क्मारा चैनल जरूरा कि म publication अल्डूर बुर मुईर जरूर तर हमार्स झाल झाल